नमस्कार, मैं हूं ओम द्विवेदी, स्वागत करता हूं आपका StudyIQ IAS हिंदी के इस प्लेटफॉर्म पे, जिसमें आज मैं आपके साथ जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहा हूं वो है क्या भारत सिंधु जल संधि 1960 से बाहर जा सकता है। तो ये टॉपिक है और इस टॉपिक को आगे बढ़ने से पहले एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो आपको जान लेनी चाहिए कि जो सिंधु के साथ जो उसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, जो उसकी सहायक नदियां हैं, वो कौन-कौन सी हैं। तो आप ये एक फिगर देख पा रहे होंगे और इस फिगर में आप सिंधु, उसके बाद ये झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज, इस सीक्वेंस को ध्यान में रखिएगा। पूरा हमारा जब तक ये इशू चल रहा है तब तक आपको दिमाग में ये सीक्वेंस रखना है, ठीक है। चलिए देखते हैं पूरी खबर क्या है। और ये देखिए आप पढ़ पा रहे हैं कि India sends notice to Pakistan to amend the 1960 Indus water treaty. मतलब उन्होंने, भारत ने पाकिस्तान को एक नोटिस भेजा है। क्या है ये नोटिस, किस बारे में है, ऐसी क्या प्रॉब्लम हुई, ये सारी जानकारी हम लेंगे। और विस्तार में इसके बारे में जानने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो कि हमारे LIVE Foundation BATCH 3 से रिलेटेड है वो देना चाहता हूं। हमारा जो LIVE Foundation BATCH 3 है वो 3 अप्रैल से शुरू हो रहा है शाम के 6 बजे। और अगर मैं इसकी फ़ीस की बात करूं तो फीस 30,500 है, लेकिन अगर आप मेरा कोड ओम लाइव यूज़ करेंगे तो आपकी जो फीस है वो घट के 18,999 हो जाएगी। तो जल्द से जल्द इसमें आप एडमिशन लीजिए और आपकी जो तैयारी है उसको संपूर्ण रूप से विकसित कीजिए। चलिए और अपने जो टॉपिक है उसको कंटिन्यू करते हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया कि इन छह नदियों का नाम आपको दिमाग में रखना है और सीक्वेंस इंदस, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज, ये सीक्वेंस आपको ध्यान में रखना है। तो देखिए क्या है कि इसमें से कुछ हैं पश्चिमी नदियां और कुछ हैं पूर्वी नदियां। तो कौन सी पश्चिमी है? तो ये ऊपर वाली अगर मैं देखूं, वैसे यहां पर हम ऊपर नीचे के हिसाब से इनको बांट सकते हैं, लेकिन कहा जाता है कि जो ऊपर की तीन हैं, सिंधु, झेलम और आपकी चिनाब, ये जो ऊपर की तीन नदियां हैं वो आपकी पश्चिमी नदियां हैं, और जो नीचे की तीन रावी, ब्यास और सतलज, ये आपकी पूर्वी नदियां हैं। ठीक है, पश्चिमी कौन सी है? सिंधु, झेलम और चिनाब। ठीक है, ये आप देख पा रहे हैं इस फिगर में। तो इसमें क्या है कि एक ट्रीटी जो ये साइन हुई थी, तो उस ट्रीटी में ये चीज लिखी हुई है कि जो पश्चिमी नदियां हैं, ऊपर वाली जो हैं वो नदियां, उन पर जो पाकिस्तान की जो पहुंच होगी, मतलब वहां से जो भी पानी निकलता है उस पानी का 80% वाटर है जो, 80% जल है जो, उसका इस्तेमाल पाकिस्तान करेगा और 20% जो जल है उसका इस्तेमाल भारत भी कर सकता है। ठीक है, अब यहां पर आपको ये चीज समझने वाली है कि देखिए एक वर्ड है ऊपरी तटवर्ती राज्य, कॉमनली हम इसको अपर राइपेरियन स्टेट बोलते हैं, ठीक है। इस शब्द का मतलब क्या है? तो ऐसे देश जहां से नदियों का उद्गम हो रहा है, ठीक है, तो वो होते हैं अपर। क्यों? क्योंकि जहां से इसका उद्गम है वो वहां पर उनकी ज़्यादा मतलब उनके पास कैपेसिटी है पानी और उनके पास ज़्यादा है। तो आप ये बात समझ रहे हैं कि जो चीज़ जहां से उद्गम कर रही है उसका ज़्यादा प्रभुत्व होना चाहिए, है ना। तो अपर राइपेरियन स्टेट कौन है यहाँ पर? भारत, क्योंकि इनका उद्गम कहाँ है? भारत में। तो अपर राइपेरियन स्टेट होने के बाद भी हम 80-20 वाले रेशियो में हैं, ठीक, क्योंकि ऐसा संधि में डिसाइड हुआ था। और यहाँ आप पढ़ पा रहे होंगे एक और शब्द लिखा है रन ऑफ द रिवर, ठीक। इस शब्द का मतलब क्या है? रन ऑफ द रिवर शब्द का मतलब है कि 80% तो देखिए आपका पाकिस्तान यूज कर रहा है, लेकिन जो 20% है उसमें हम वैसे तो कोई डैम बना के पानी को रोक नहीं सकते, लेकिन जो पानी बह रहा है उस बहते हुए पानी पर हम कुछ प्रोजेक्ट्स वगैरह अपने जो डैम है ऐसे प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं जो कि पानी रुके भी ना और उससे बिजली वगैरह अगर हमें उत्पन्न करनी है तो हम कर लें, ठीक है, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एग्रीकल्चर में भी हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन वहां पर रोक करके उसमें डैम बनाकर पानी को रोक नहीं सकते। ये एक कैचवर्ड है। तो run of the river projects हैं जो वो अलाउड है, ठीक, अलाउड है यहाँ पर। तो run of the river projects क्योंकि यहाँ पर अलाउड है तो वो चीज़ आपको दिमाग में रखनी है। दूसरी ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि हम अपर राइपेरियन स्टेट हैं, ऊपरी तटवर्ती राज्य हैं, फिर भी उसके बाद भी हम घाटे में हैं इस ट्रीटी के बारे में। घाटे में क्यों है इसके पूरे एविडेंसेस मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। देखिए ये जो ट्रीटी थी ये आप देख पा रहे हैं इस फोटो में, ये हमारे प्रधानमंत्री नेहरू जी और अयूब खान के बीच ये संधि साइन हुई थी, इस पर हस्ताक्षर हुए थे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। और अब देखिए ये खबरों में क्यों है? खबरों में ये इसलिए है, ये आप पर देख पा रहे हैं, India issues notice to Pakistan over Indus water treaty, ठीक है, नोटिस हमने जो है वो दिया है। तो ऐसी क्या सिचुएशन आ गई? तो नीड को जानने से पहले, ऐसी ऐसा नोटिस जारी करने की जो ज़रूरत है उसको जानने से पहले आपको कुछ मुद्दे, पिछले जो मुद्दे हैं वो देख, वो आपको जानने चाहिए कि क्या हुआ था कि जो किशन गंगा जल विद्युत परियोजना है और आपकी रातल जल विद्युत संयंत्र है, वो जब हमने बनाया था तो उस पर आपत्ति, अब ये दो दो नाम मैंने जो लिखे आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि ये किस नदी पर बने हुए परियोजना है, ठीक है। तो एक तो ये कमेंट बॉक्स में बताइए। और अब आगे चलते हैं। देखिए इस पर क्या इन्होंने आपत्ति जताई, और जब आपत्ति जताई तो 2015 में तटस्थ विशेषज्ञ मतलब न्यूट्रल एक्सपर्ट की डिमांड की, ठीक है। तटस्थ विशेषज्ञ और जो आपकी कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, मध्यस्थता न्यायालय जो होता है, उसका क्या मामला है ये भी हम देख लेते हैं। देखिए पहले इन्होंने क्या किया कि न्यूट्रल एक्सपर्ट के लिए बोला कि 2015 में कि ये इसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ी है और हम इससे सेटिस्फाई नहीं है। अब आपको ये बात समझनी होगी कि देखो हम राइपेर अपर राइपेरियन स्टेट भी हैं, हमने ये ट्रीटी साइन की है, घाटे में भी हैं, लेकिन फिर भी हमने कभी, हमने का मतलब है भारत ने कभी भी इस ट्रीटी का उल्लंघन नहीं किया है। लेकिन जब भी यहाँ पर कुछ भी ऐसा होता है तो पाकिस्तान को हमेशा प्रॉब्लम होती है। तो पाकिस्तान ने इस, ये जब हमने जल विद्युत परियोजना और रातल वाली बनाई और किशन गंगा वाली बनाई तो उन्हें आपत्ति जताई, और आपत्ति जताने में उन्होंने कहा कि भाई न्यूट्रल एक्सपर्ट की हम डिमांड करते हैं। कोई न्यूट्रल, अब शब्द में ही निहित है कि न्यूट्रल शब्द अगर निहित है तो इसका मतलब क्या हुआ कि कोई ऐसा देश होगा या कोई ऐसी बॉडी होगी जो मध्यस्थता करेगी इस बारे में, जो जिस जो ना भारत से है और ना पाकिस्तान से है, कोई न्यूट्रल, ठीक। तो न्यूट्रल विशेषज्ञ आए और यहाँ पे जो कमी है उस पर अपनी रिपोर्ट दे, ठीक है। उसके बाद इन्होंने क्या किया कि 2016 में कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन की डिमांड कर दी कि मध्यस्थता कोर्ट से हमें चाहिए, हमें न्यूट्रल एक्सपर्ट से नहीं, अब हमें मध्यस्थता कोर्ट से चाहिए। अब उसके बाद अभी क्या हुआ है कि 2023 में इन्होंने एक और बात बोली कि हमें इन दोनों से अपनी अपनी रिपोर्ट चाहिए। अब आप यहाँ पर एक समस्या वाली बात है, समस्या तब तब उठी जब इनकी इस डिमांड को जो इन्होंने दोनों से कहा, इन्होंने कहा कि न्यूट्रल एक्सपर्ट से भी हमें रिपोर्ट चाहिए और साथ में मध्यस्थता न्यायालय से भी रिपोर्ट चाहिए, और विश्व बैंक ने इनकी दोनों डिमांड्स को मान लिया, ठीक, वो राजी भी होगा इस चीज के लिए। तो ये एक प्रॉब्लम वाली बात है। प्रॉब्लम वाली बात इसलिए है कि आप ये मान समझिए कि मान लीजिए कि न्यूट्रल एक्सपर्ट ने अपनी एक राय दे दी और साथ में आपका जो ये मध्यस्थता न्यायालय है इसने भी अपनी एक राय दे दी, और ये दोनों राय अलग अलग है। अगर मान लीजिए ऐसा होता है कि ये दोनों जो उन्होंने रिपोर्ट्स दी वो दोनों अलग अलग हैं, तो हमेशा के लिए एक लड़ाई की जड़ तैयार हो जाएगी, ठीक। क्यों? क्योंकि हर वो देश जिसके लिए जो वाली जौन सी वाली फायदे की होगी वो उसको मान लेगा, है ना। तो ये हमेशा एक लड़ाई का विवाद बनेगा। अब यहाँ पर एक समस्या आ गई कि जब विश्व बैंक ने इस बात को मान लिया तो समस्या खड़ी हो गई। अब मैं सबसे पहले प्रक्रिया के बारे में बता देता हूँ कि क्या ये अलाउड था कि नहीं था, ये आपका जो तटस्थ विशेषज्ञ की मांग कब की जा सकती है और कब मध्यस्थता न्यायालय की मांग की जाती है। तो देखिए प्रक्रिया कुछ ऐसे है कि जब आपस में कुछ डिफरेंसेस होते हैं, जब अंतर आते हैं, ठीक है, दो देशों के बीच में जब कुछ डिफरेंसेस होते हैं, कुछ डाउट होता है कि ये इसमें कुछ गड़बड़ है, तो हम किसी न्यूट्रल एक्सपर्ट को बुला लेते हैं और वहाँ पे चीज़ें ठीक हो जाएंगी, और तब उस वक्त बुलाया जाता है न्यूट्रल एक्सपर्ट को, ठीक। लेकिन जब वो अंतर बढ़ते बढ़ते उस कंडीशन में पहुंच जाता है कि वो विवाद में बदल चुका है, ठीक, तो जब वो विवाद में बदल जाता है तब हम कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन की मदद लेते हैं। ये बात इस ट्रीटी के अनुच्छेद 12 के थर्ड पॉइंट में लिखी हुई है। ठीक, तो ये प्रोसेस इनको फॉलो करना चाहिए था। अगर इन्होंने इसकी डिमांड की थी तो इनकी रिपोर्ट पर आ, आने का वेट करते और उसी को मानते, या अगर मामला इतना इनकी रिपोर्ट के बाद भी अगर चीज़ें नहीं बनती और फिर उसके बाद अगर लगता कि नहीं ये तो डिस्प्यूट की तरफ जा रहा है तो फिर ये यहाँ पर आ सकते थे। लेकिन इन्होंने क्या किया कि दोनों से ये डिमांड कर दी और वर्ल्ड बैंक ने मान ली भी। ठीक है, तो वर्ल्ड बैंक ने क्योंकि इनकी डिमांड को मान लिया है तो ये एक समस्या वाली बात है। प्रक्रिया जो है वो स्टेप बाय स्टेप होती है ना भाई। जब कोई समस्या होती है तो पहले आप अपने करंट बॉस के पास जाते हो, फिर उसके बाद उससे बड़े के पास, फिर उसके बाद जाते हो ना। तो ये प्रोसेस क्यों नहीं फॉलो किया, एक तो यहाँ पर ये समस्या है। ठीक है, तो आगे देखिए, अब भाई भारत का रुख क्या है कि क्योंकि ऐसा हुआ और विश्व बैंक ने मान लिया तो भारत का जो रुख है वो ये है कि विश्व बैंक के जो रुख है उस पर भारत ने आपत्ति जताई है। ठीक, भारत ने मना कर दिया कि नहीं, वर्ल्ड बैंक ने जो माना है हम इसका विरोध करते हैं। और ऐसा पहली बार नहीं है, क्योंकि ऐसा बार बार हो रहा है और हमारा व्यवहार यहाँ पे बहुत नरम है। ठीक है, तो क्योंकि हमारा व्यवहार नरम है तो इसका नाजायज़ फ़ायदा हर बार उठाया जाता है और इसलिए हम इस बार इसका इसका आपत्ति करते हैं। ठीक, अगर मैं नरम की बात बोल रहा हूँ तो ऐसा नहीं है कि पहली बार ऐसा हुआ। देखिए, पहले जब उदाहरण के तौर पर आप बगलीहार प्रोजेक्ट को ले लीजिए, तो बगलीहार के प्रोजेक्ट में इन्होंने डिज़ाइन के पर लेकर के पाकिस्तान ने वहाँ उसकी डिज़ाइन को लेकर के आपत्ति जताई थी और फिर तब भी उन्होंने न्यूट्रल एक्सपर्ट की मांग की थी, तो न्यूट्रल एक्सपर्ट आया था और फिर उसने बताया था कि इसकी जो डिज़ाइन है उसमें बहुत माइनर सा चेंज है जो कि आपत्तिजनक था, बहुत ही माइन्यूट सा था जिसको ईजिली इग्नोर किया जाता है। ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा इस रिपोर्ट में कहा गया था। लेकिन फिर भी भारत ने कहा कि ठीक है, अगर इसमें है चेंज तो हम कर देते हैं, और भारत ने मान लिया वो बात भी। ठीक, तो हर एक मामूली बदलाव के लिए भी वहाँ भारत ने इनके सामने क्या है कि अपना नरम नजरिया है, जो अपना नरम व्यवहार है वो पेश किया है। ठीक, तो हर बार भारत ऐसा ही करता है, लेकिन इस बार भारत ने चाहा है कि ये जो संधि है जो पिछले बासठ साल से साइन हुई थी, बासठ साल पहले साइन हुई थी, उसमें क्योंकि इस संधि में बहुत सी ऐसी खामियां हैं जिनको दूर किया जाना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, खामियां जैसे मैंने बोला तो खामी एक मैं आपको बताता हूं कि आप देखिए जो ब्यास नदी है, ठीक, ये भी इस ट्रीटी का पार्ट है, इस ट्रीटी का पार्ट है ये ब्यास नदी भी, जब मैंने शुरू में ही आपको छह नदियां बताई। अब आप ये देखिए, इसके बहाव को अगर आप देख पा रहे हैं तो ये सत, ये यहाँ पर ये जगह है हरिके, ठीक, और हरिके में ये ब्यास सतलज से मिल जाती है और ये तो भारत में ही है। तो जबकि ये ये क्योंकि पाकिस्तान में जाती ही नहीं है तो इस नदी को इसमें ट्रीटी में क्यों रखा गया है? ठीक, तो ये सब क्या इस तरह के कुछ क्वेश्चंस इसमें इस तरह अराइज होते हैं, सामने खड़े होते हैं, जिसकी वजह से आप कह सकते हैं कि बदलाव की ज़रूरत है, जैसा कि भारत ने इस बार डिमांड की है कि भाई जो बासठ साल पुरानी ट्रीटी है अब इसमें बदलाव की ज़रूरत है। ठीक है।
अब देखिए भाई कि नोटिस क्या कर सकता है, ठीक है, तो जो भारत ने नोटिस दिया है वो कर क्या सकता है। तो इसमें क्या है कि 90 दिन के लिए चर्चा के लिए इन्होंने बुलाया, क्योंकि भारत चाहता है कि आइए हम दोनों लोग आपस में बैठेंगे और बातचीत करके इसको इसका समाधान निकाल सकते हैं। तो इसका जो प्रोसेस है वो ये है कि नब्बे दिन, नब्बे दिनों की समय अवधि है इस नोटिस की, कि जैसे ही आप 90 दिन के अंदर हम आप दोनों लोग आपस में बैठेंगे और इसका समाधान निकाल लेंगे। अगर इन केस 90 दिन बाद, ठीक है, अगर इन केस 90 दिन बाद कोई भी मतलब पाकिस्तान नहीं आता, जवाब नहीं दिया अगर पाकिस्तान ने इस नोटिस का, तो भारत के पास संधि से बाहर निकलने का रास्ता भी है। भारत अकेला एक तरफा इस संधि से बाहर निकल सकता है, ठीक। तो ये नोटिस का जो है वो आ, असर है, ठीक। आप ये सब बात कह सकते हैं कि भारत अगर चाहे तो अकेला इससे अलग हो सकता है अगर उसका जवाब नहीं मिलता तो, ठीक है। तो ये था हमारा आज का डिस्कशन। इसके अलावा मैं कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपके सामने लेकर आया हूं। देखिए ये UPSC 2021 का क्वेश्चन है और इसमें ये पूछा गया है कि सिंधु नदी प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित चार नदियों में से तीन उनमें से एक में मिलती है जो सीधे सिंधु में मिलती है। निम्नलिखित में से कौन सी एक ऐसी नदी है जो सीधे सिंधु में मिलती है? ठीक, चिनाब, झेलम, रावी या सतलज। इसका आंसर आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। इसके अलावा एक मेंस का क्वेश्चन भी मैं आपके लिए लेकर आया हूं। सिंधु जल संधि का लेखा जोखा प्रस्तुत करें और बदलते द्विपक्षीय संबंध, जो बायलेटरल रिलेशंस हैं भारत और पाकिस्तान के, उसमें बदलाव देखने को मिल रहा है। तो बदलते द्विपक्षीय संबंधों के संदर्भ में पारिस्थितिक, आर्थिक और राजनीतिक निहितार्थों की जांच करें। ये भी 2016 का क्वेश्चन है, ठीक है। तो इन दोनों क्वेश्चंस को आपको अटेम्प्ट करना है और मेरे ख्याल से इस वीडियो में आपको पर्याप्त जानकारी मिल चुकी है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप मुझे कुछ सजेशन देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में सजेस्ट कीजिए, या फिर आप मुझे मेल कर सकते हैं om dot Narayan at the rate study I Q dot com पर। ये मेरा टेलीग्राम का की आईडी है at the rate Om Dwivedi zero zero seven, जिस पर आप मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं और ओम द्विवेदी StudyIQ मेरे चैनल पर आप करंट अफेयर के लिए ज्वाइन कर सकते हैं। जल्दी मिलेंगे अपने अगले लेक्चर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।